Welcome to the Prayagraj institute. आज हम लोग बात करेंगे प्रबंधन से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। ये जो प्रश्न है आपको वन लाइनर फॉर्म में दिए गए हैं और ये फैक्ट आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जो है एक सीरीज के रूप में हम लोग इसको लेके चलेंगे, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो फैक्ट्स हैं वो हम ला सकें और आपको बता सकें, जिससे आपकी जो प्रैक्टिस हो वो परफेक्ट हो सके और ज़्यादा से ज़्यादा आप अंक हासिल कर सकें। तो इन प्रश्नों के क्रम में या ये कहें इन तथ्यों के क्रम में हमारे सामने जो पहला तथ्य है ये है कि शक्ति का अधीनस्थों में विभाजन क्या कहलाता है। आपसे पूछा जा रहा है कि ये जो पावर होती है, जो सबऑर्डिनेट में उनका डिवीजन हो जाए या ये कहा जाए उनको बांट दिया जाए, इसको क्या कहते हैं? तो ये कहलाता है शक्ति पृथक्करण या शक्ति का विभाजन। तो शक्ति का अधीनस्थों में विभाजन क्या कहलाता है? शक्ति का पृथक्करण या पावर सेपरेशन। दूसरा पॉइंट या ये कहें दूसरा तथ्य ये है कि प्रशिक्षण का संबंध किससे है? तो प्रशिक्षण का संबंध या ये कहा जाए ट्रेनिंग का संबंध किससे है? तो यह है किसी विशिष्ट कार्य के ज्ञान से, with a specific job knowledge. ध्यान दीजिएगा, इसमें हमने जो है हिंदी के साथ साथ उसका इंग्लिश भी बताने की हम कोशिश करेंगे, जिससे इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम किसी भी तरीके के छात्रों को जो है वो समस्या ना हो। अक्सर ये बात जो है वो कमेंट बॉक्स में मेरे को सुनने को मिलती थी कि सर आप इसकी जो है इंग्लिश के लिए आप कुछ करें। तो हमने ये कोशिश की है कि जो आपके पास तथ्य रखे जाएंगे उसको आपको इंग्लिश में भी बताया जाए। तो तीसरा पॉइंट है कि संगठन में मुख्य फैसले किसके द्वारा लिए जाते हैं? तो संगठन में मुख्य जो फैसले होते हैं वो शीर्ष प्रबंधन द्वारा, जो टॉप मैनेजमेंट होता है उसके द्वारा लिया जाता है। और देखो यहीं पे आप जो है वो ध्यान रखिए कि जो मैनेजमेंट होता है उसके तीन लेवल होते हैं। एक होता है टॉप मैनेजमेंट, दूसरा लेवल होता है मिडिल मैनेजमेंट और सबसे नीचे होता है बॉटम, मतलब निचला स्तर। तो जो भी जो मुख्य फैसले होते हैं संगठन में, ऑर्गेनाइजेशन में, वो शीर्ष, शीर्ष प्रबंधन के द्वारा लिया जाता है, टॉप मैनेजमेंट के द्वारा लिया जाता है। ठीक है, अगला फैक्ट यह है कि प्रतिभूतियों का देय मूल्य जब संपत्तियों के चालू मूल्य, ठीक है, जो संपत्तियों की जो करेंट प्राइस होती है उसे अधिक हो तो कौन सी स्थिति कहलाती है? तो ये कहलाता है अति पूंजीकरण या ओवर कैपिटलाइजेशन। तो ओवर कैपिटलाइजेशन या अति पूंजीकरण क्या है? प्रतिभूतियों का देय मूल्य पर जब संपत्तियों के चालू मूल्य से अधिक हो तो इस स्थिति को कहते हैं अति पूंजीकरण या ओवर कैपिटलाइजेशन। किसी भी कार्य को सुचारू रूप से पूर्ण करने के लिए क्या आवश्यक है? तो किसी भी कार्य को सुचारू रूप से पूर्ण करने के लिए या अच्छे तरीके से कंप्लीट करने के लिए आपको चाहिए मैनेजमेंट, प्रबंधन। तो प्रबंधन के द्वारा ही आप किसी भी कार्य को, किसी भी काम को अच्छे तरीके से आप कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है, तो किसी भी कार्य को सुचारू रूप से पूर्ण करने के लिए क्या आवश्यक है? वो है मैनेजमेंट, प्रबंधन। अब आगे चलते हैं।
किसने कहा कि बजट एक निश्चित अवधि के लिए सरकार की वित्तीय योजना है? ठीक है, तो बजट क्या है? एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए, एक निश्चित अवधि के लिए सरकार की फाइनेंशियल प्लानिंग है। कैसी प्लानिंग है? Financial planning. तो ये स्टेटमेंट दिया गया था बजट के बारे में टेलर के द्वारा। तो फिर से इस तथ्य को जानिए, बजट एक निश्चित अवधि के लिए सरकार की वित्तीय योजना है, ये बोला था टेलर ने। अगला तथ्य यह है कि पोस्ट कॉर्प का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो पोस्ट कॉर्प का सिद्धांत लूथर गुलिक ने दिया था। किसने दिया था? लूथर गुलिक ने। अब हम बात करेंगे कि पोस्ट कॉर्प का पूर्ण रूप क्या है, या ये कहें कि जो इसमें लेटर इस्तेमाल हुए हैं उनका मतलब क्या होता है। तो देखिए, पी का मतलब होता है प्लानिंग, जिसको हिंदी में नियोजन बोलते हैं। ओ है ऑर्गेनाइजिंग, ध्यान दीजिए ये ऑर्गेनाइजिंग है मतलब संगठन, स्टाफिंग कर्मचारी, डायरेक्टिंग निर्देश देना, कोऑर्डिनेटर समन्वय, रिपोर्टिंग रिपोर्ट, बजटिंग बजट से संबंधित। तो पोस्ट कॉर्प में ये जो लेटर है उनका क्या मतलब होता है ये भी आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इनको जो है आप स्पेसिफिक याद रखिए और याद कीजिए इसको, ठीक है। इसी वजह से मैंने इसको जो है हाईलाइट किया है। आगे हम बात करें, विचारधारा का मस्तिष्क जटिल व प्रत्यक्ष दर्पण है। यह एक ऐसा प्रयोग है जिसमें मानसिक विचार शब्दों के रूप में ढलकर सम्मुख आते हैं। यह कथन किसका है? इस स्टेटमेंट को दिया था जॉर्ज हाउस्टन ने। किसने दिया था? जॉर्ज हाउस्टन ने। तो जॉर्ज हाउस्टन के अनुसार विचारधारा का मस्तिष्क जटिल व प्रत्यक्ष दर्पण है। यह एक ऐसा प्रयोग है जिसमें मानसिक विचार शब्दों के रूप में ढलकर सम्मुख आते हैं। सम्मुख मतलब सामने आते हैं। तो ये स्टेटमेंट है जॉर्ज हाउस्टन का। अगला फैक्ट, जो संस्थाएँ विभिन्न ग्राहकों में अंतर नहीं करती और अपना एक विपणन, विपणन कार्यक्रम मतलब कि मार्केटिंग प्रोग्राम, एक विपणन कार्यक्रम अपनाती हैं, यह विपणन मूल नीति का कौन सा प्रकार है? आपको बताना है कि ये जो मार्केटिंग फंडामेंटल पॉलिसी होती है उसमें ये क्या कहलाता है। तो ये कहलाएगा भेदभाव रहित विपणन नीति। इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे? नॉन डिस्क्रिमिनेटरी मार्केटिंग पॉलिसी। तो नॉन डिस्क्रिमिनेटरी मार्केटिंग पॉलिसी क्या है? भेदभाव रहित विपणन नीति क्या है? तो जो संस्थाएँ विभिन्न ग्राहकों में अंतर नहीं करती हैं, आपको जो कीवर्ड क्या याद रखना है, अंतर नहीं करती हैं और अपना एक विपणन कार्यक्रम अपनाती हैं, यह विपणन मूल नीति का कौन सा प्रकार हुआ? भेदभाव रहित विपणन नीति, नॉन डिस्क्रिमिनेटरी मार्केटिंग पॉलिसी। अब आते हैं अगले फैक्ट में।
टी क्यू एम, आपको बताना है कि टी क्यू एम का फुल फॉर्म क्या होता है। तो टी क्यू एम का फुल फॉर्म होता है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। क्या होता है? Total quality management. अब ई कॉमर्स में आपको जो है बी टू बी जो है वो देखने को मिलता है। तो बी टू बी का क्या मतलब होता है, या ये कहा जाए कि बी टू बी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो बी टू बी का मतलब होता है बिजनेस टू बिजनेस। ठीक है, बिजनेस टू बिजनेस का मतलब बी टू बी। अच्छा, प्रबंध किस प्रकार का प्रयास है? अगर आपसे पूछा जाए कि प्रबंध किस प्रकार का एफर्ट है तो आप बताइएगा सामूहिक। ठीक है, तो ये है कलेक्टिव एफर्ट। ठीक है, कैसा एफर्ट है? कलेक्टिव एफर्ट है। तो प्रबंध एक प्रकार का कलेक्टिव एफर्ट है। किसी कर्मचारी को वेतन के अतिरिक्त पुरस्कार स्वरूप राशि प्रदान करना क्या कहलाता है? अगर हम किसी कर्मचारी को जो है वेतन तो दे ही रहे हैं, उसके साथ में उसको कुछ पुरस्कार भी दिया जाए, उसको जो है अच्छे काम करने के लिए पुरस्कृत किया जाए, तो पुरस्कार स्वरूप जो राशि प्रदान की जाती है वो कहलाता है, वो प्रोत्साहन कहलाएगा। क्या कहलाएगा? प्रोत्साहन। तो किसी, किसी कर्मचारी को वेतन के अतिरिक्त पुरस्कार स्वरूप राशि प्रदान करना प्रोत्साहन कहलाता है। ठीक है, सब एक के लिए और एक सब के लिए क्या दर्शाता है? ध्यान से देखिए इस तथ्य को। सब एक के लिए और एक सब के लिए क्या दर्शाता है? सामूहिक उत्तरदायित्व। ये कहलाएगा कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी। क्या होगा? कलेक्टिव, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ठीक है, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात की जा रही है किसमें? सब एक के लिए और एक सब के लिए क्या दर्शाता है? सामूहिक उत्तरदायित्व। अगला फैक्ट, किसी भी संगठन में, किसी भी संगठन में जिम्मेदारियों का एक अदृश्य स्तर माना जाता है जो प्रबंधन के सर्वोच्च स्तर से फैलते हुए सबसे निचले स्तर पर विस्तारित होता है। इसे क्या कहा जाता है? तो इसको बोलते हैं चेन ऑफ कमांड। इसको थोड़ा सा इस डायग्राम से समझिए। ठीक है, ये है ट्रायंगल, टॉप पे टॉप मैनेजमेंट, बीच में मिडल और ये है बॉटम, राइट। तो प्रबंधन के सर्वोच्च स्तर से फैलते हुए निचले स्तर पर विस्तारित होना, तो सर्वोच्च स्तर से निचले स्तर पे इस तरीके से विस्तारित होना क्या कहलाता है? ये कहलाता है chain of command. Okay, next, data का एक संग्रह, डाटा का एक संग्रह जिसे अलग-अलग लोगों द्वारा इस्तेमाल किए जाने के लिए डिजाइन किया जाता है, क्या कहलाता है? इसको बोलते हैं डेटाबेस। तो डेटाबेस क्या है? डाटा का एक संग्रह है, ठीक है, कलेक्शन है ये डेटा का, जिसे अलग-अलग लोगों द्वारा इस्तेमाल किए जाने के लिए डिजाइन किया जाता है कि जो उसको डिजाइन कर सके। तो ये क्या कहलाता है? डेटाबेस।
उपभोक्ता के लिए निर्माता से एक उत्पाद लाने में शामिल विभिन्न संगठनों, मतलब जो डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, के क्रम को इस रूप में निर्दिष्ट किया जाता है। किस रूप में? वितरण सारणी या चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन में। किसमें? चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन में। नेक्स्ट, किस विधि में कर्मचारियों को कंपनी के लाभ का एक हिस्सा प्राप्त होता है? आपको बताना है वो कौन सा मेथड है जिसमें कर्मचारियों को कंपनी के लाभ का एक हिस्सा मिलता है। तो ये कहलाता है प्रॉफिट शेयरिंग या लाभ, हिंदी में बोलेंगे लाभ सहभाजन। तो लाभ में जो हिस्सेदारी होता है होती है कर्मचारियों के कंपनी को, तो इसको क्या बोलते हैं? प्रॉफिट शेयरिंग या लाभ सहभाजन। बही खाते में, बही खाते में जनरल से खाते में डेबिट और क्रेडिट मदों को, मतलब जो डेबिट और क्रेडिट राशि होती है उसको ट्रांसफर करने की प्रक्रिया, स्थानांतरित करने की प्रक्रिया, या ये कहा जाए वो जो ट्रांसफर करने का जो प्रोसेस होता है क्या कहलाता है? इसको बोलते हैं एंट्री। ठीक है, प्रविष्टि, प्रविष्टि या एंट्री। तो प्रविष्टि और एंट्री है क्या? बही खाते में जनरल से खाते में डेबिट और क्रेडिट मदों को ट्रांसफर करने का प्रोसेस प्रविष्टि या एंट्री कहलाती है। नेक्स्ट, समान पारिश्रमिक अधिनियम, ठीक है, समान पारिश्रमिक अधिनियम कब पारित किया गया? इक्वल वेज एक्ट की बात की जा रही है। ठीक है, तो समान पारिश्रमिक अधिनियम कब पारित किया गया? आपको ईयर याद रखना है, 1976 का है। कब का है? 1976। तो 1976 में समान पारिश्रमिक मतलब इक्वल वेजेस एक्ट की बात की जा रही है, समान पारिश्रमिक अधिनियम 1976 का। वित्तीय प्रबंधन एक व्यवसाय की वह संचलात्म-, संचालनात्मक प्रक्रिया है जो कुशल प्रचालनों, कुशल प्रचालनों के लिए आवश्यक वित्त को प्राप्त करने तथा उसका प्रभावशाली ढंग से उपयोग करने हेतु, उपयोग करने हेतु उत्तरदायी होता है। आपको बताना है कि यह स्टेटमेंट किसने दिया था? तो यह स्टेटमेंट जे एल मैसी ने दिया था। तो जे एल मैसी ने क्या बोला है? वित्तीय प्रबंधन एक व्यवसाय की वह संचालनात्मक प्रक्रिया है जो कुशल प्रचालनों के लिए आवश्यक वित्त को प्राप्त करने तथा उसका प्रभावशाली ढंग से उपयोग करने हेतु उत्तरदायी होता है। यह स्टेटमेंट है जे एल मैसी का। किसी का आत्मविश्वास जागृत करना क्या कहलाएगा? यह कहलाता है प्रेरित करना या टू इंस्पायर, राइट। तो प्रेरित करना क्या है? किसी के आत्मविश्वास, जो सेल्फ कॉन्फिडेंस होता है, उसको जगा देना, ठीक है, जागृत करना कहलाएगा प्रेरित करना। क्या? इंस्पायर, इंस्पायर करना, राइट।
अगला फैक्ट, लेखांकन, ठीक है, लेखांकन की दोहरा लेखा प्रणाली, ठीक है, डबल अकाउंटिंग सिस्टम किस प्रकार की पद्धति है, किस तरीके का ये सिस्टम है, ठीक है। फिर लेखांकन, लेखांकन मतलब अकाउंटिंग की बात कीजिए, इसमें दोहरा लेखा प्रणाली किस प्रकार की पद्धति है, तो ये एक साइंटिफिक मेथड है, ठीक है, वैज्ञानिक पद्धति है, राइट। नेक्स्ट, विक्रेता की सूची में एक वस्तु के बारे में विशिष्ट विवरण क्या कहलाता है? ध्यान से देखिए इस प्रश्न को, विक्रेता की सूची, विक्रेता की सूची मतलब जो सेलर है उसकी लिस्ट में किसी भी वस्तु के लिए कोई भी ऑब्जेक्ट है, ठीक है, उसके बारे में स्पेसिफिक जो डिस्क्रिप्शन होता है वो क्या कहलाता है? ये कहलाएगा उत्पाद मद। क्या? उत्पाद मद। नेक्स्ट, नियोजन द्वारा निर्धारित लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए, ध्यान से देखिए, नियोजन द्वारा निर्धारित लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए किसका निर्माण आवश्यक है? नियोजन मतलब प्लानिंग, तो प्लानिंग द्वारा जो डायरेक्टेड जो टारगेट है, ठीक है, जो फिक्स्ड जो टारगेट है उसकी प्राप्ति के लिए किसका निर्माण आवश्यक है? तो वो चाहिए उसके लिए संगठन, ऑर्गेनाइजेशन। तो ऑर्गेनाइजेशन चाहिए किसके लिए? नियोजन द्वारा निर्धारित लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए ऑर्गेनाइजेशन का निर्माण होना आवश्यक है। नेक्स्ट, वित्तीय विवरण, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट और बही खाते मुख्य रूप से किससे संबंध रखते हैं? तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट हो और बही खाते, ये जो है वो फाइनेंशियल अकाउंटिंग से रिलेटेड है। किससे संबंधित है? फाइनेंशियल अकाउंटिंग से। तो वित्तीय लेखांकन क्या है? तो वित्तीय विवरण और बही खाते जो संबंधित हैं वो है वित्तीय लेखांकन से। नेक्स्ट, किसी व्यक्ति को उत्पाद विक्रय, ठीक है, उत्पाद प्रोडक्ट सेलिंग करवाने के लिए दिया गया धन क्या कहलाता है? ये कहलाता है कमीशन। जैसे कोई सामान किसी से बेचवाना हो तो उसको कहिए कि भैया तुम जो है इस सामान को बेच दो, अगर मान लें कि सौ रुपये उससे मिलते हैं तो आप जो है दस रुपया रख लीजिएगा, तो वो उसका जो दस रुपया देना होगा वो क्या कहलाएगा? कमीशन। तो दस रुपये सामान, दस रुपये देकर जो है वो सामान को बेचवाना क्या कहलाएगा? कमीशन कहलाएगा, ठीक है। कार्मिक प्रबंधन किसका नया रूप है? ठीक है, कार्मिक प्रबंधन पूछा जा रहा है किसका नया रूप है, तो ये है मानव संसाधन प्रबंधन का, ठीक है, मानव संसाधन प्रबंधन। इंग्लिश में क्या बोलेंगे इसको? Human resource, human resource management, H R M, H for human, R for resource, M for management. तो कार्मिक प्रबंधन है, आ, या ये बोला जाए इंग्लिश में पर्सनल मैनेजमेंट क्या है, ये है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट।
ये एक क्वेश्चन है अलग तरीके का। देखिए, यदि राम ने नगद माल बेचा है तो प्रविष्ट एंट्री को कहाँ रिकॉर्ड किया जाएगा? ठीक है, यदि राम ने नगद माल बेचा है कैश लेके, तो इसको आप एंट्री करेंगे किसमें? कैश बुक में। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, रोकड़ बही में हिंदी में बोलते हैं। ठीक है, तो रोकड़ बही में आप क्या करेंगे, जहां पे नगद माल बेचा जाता है। नगद माल बेचने का मतलब कि आप सामान बेचिए और उसका जो है कैश मिल जाए, तो इसको आप किस में एंट्री करेंगे? कैश बुक में। ध्याना ध्यानाकर्षण या लालच की कला, जो व्यक्ति में किसी कार्य को करने की इच्छा एवं जिज्ञासा उत्पन्न कर दे, क्या कहलाता है? ये कहलाता है अभिप्रेरणा या मोटिवेशन। तो मोटिवेशन क्या है? ध्यानाकर्षण या लालच की कला, जो व्यक्ति में किसी कार्य को करने की इच्छा एवं जिज्ञासा उत्पन्न कर दे, ये कहलाता है motivation. Next, international public management association for HR का संबंध किस प्रबंधन से है? अपने आप में ये जो इंस्टीट्यूशन बता रहा है, क्या? International public management association for H R, H R, H for human, R for resource. तो एच आर का संबंध किस प्रबंध, किस के प्रबंधन से? तो ये है मानव संसाधन प्रबंधन, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, या ये कहें H R M short form. न्यूनतम मजदूरी अधिनियम, ठीक, मिनिमम वेजेस एक्ट की बात की जाए तो मिनिमम वेजेस एक्ट कब पारित किया गया? ये है ईयर 1948। बहुत इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। तो मिनिमम वेजेस एक्ट कब का है? 1948 का। यदि किसी देय तिथि को अचानक अवकाश हो जाए तो अगली देय तिथि क्या होगी? उसका नेक्स्ट डे, ठीक। बालक किसी कार्य को अपनी इच्छा से करता है तो वह कौन सी प्रेरणा होगी? ये कहलाएगा पॉजिटिव मोटिवेशन। क्या? पॉजिटिव मोटिवेशन, जब वह अपनी इच्छा से स्वयं करे किसी काम को, ठीक है। तो बालक किसी कार्य को अपनी इच्छा से करता है तो वह प्रेरणा कहलाती है सकारात्मक प्रेरणा या पॉजिटिव मोटिवेशन। नेक्स्ट, आपको कितने स्टाफ की जरूरत है और क्या उन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए स्वतंत्र ठेकेदारों या भाड़े पर कर्मचारियों की सेवा लेने की जरूरत है? ऐसी पूर्ति क्या कहलाती है? तो ये कहलाएगा मानव संसाधन प्रबंधन। आपको किसकी जरूरत है? लोगों की, ठीक है, या स्टाफ की। तो लोग और स्टाफ किस में आते हैं? ये आते हैं ह्यूमन रिसोर्स में। तो इसका मैनेजमेंट क्या हो गया? मानव संसाधन प्रबंधन। तो मानव संसाधन प्रबंधन में क्या है?
अगर आपको कितने स्टाफ की जरूरत है और क्या उन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए स्वतंत्र ठेकेदारों या भाड़े पर कर्मचारियों की सेवा लेने की जरूरत है, तो इसकी पूर्ति क्या कहलाएगी? मानव संसाधन प्रबंधन, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। राजनीतिक चुनौती, जो पॉलिटिकल टारगेट होते हैं, ठीक है, चैलेंजेस होते हैं, राजनीतिक चुनौती मानव प्रबंधन की किस प्रकार की चुनौती है? तो ये है एक्सटर्नल चैलेंज, ठीक है, बाहरी चुनौती। किसी कंपनी ने एक अभिनेता को, ठीक, एक्टर को अपने उत्पाद के प्रचार के लिए चुनना किस प्रकार, किस प्रक्रिया का भाग है? ठीक है, जैसे मान लीजिए कोई कंपनी किसी एक्टर को जो है अपना प्रोडक्ट बेचने के लिए वो चुनाव करती है, तो आपको बताना है ये किस प्रकार की प्रोसेस है, तो ये कहलाएगा मार्केटिंग प्रोसेस। क्या कहलाएगा? मार्केटिंग प्रोसेस, ठीक। एक मशीन को खरीदा जाना किस प्रकार का व्यय है? तो एक मशीन का खरीदा जाना ये है कैपिटल एक्सपेंडिचर, ठीक है, कैपिटल एक्सपेंडिचर। कोई अगर हम मशीन खरीदते हैं अपनी कंपनी के लिए, ठीक, तो वो मशीन किस में आएगी? पूंजी व्यय में, या ये कहेंगे कैपिटल एक्सपेंडिचर्स में। नेतृत्व का विशेषक सिद्धांत क्या है? यह है नेताओं के जन्मजात लक्षण से संबंधित। किससे संबंधित है ये? तो नेतृत्व का विशेषक सिद्धांत इनबॉर्न ट्रेट्स ऑफ लीडर्स है। नेक्स्ट, जब पुस्तकों के एक ही सेट में बैंक खाता रखा जाता है तो यह क्या कहलाता है? संयुक्त बैंक अकाउंट, ठीक है, या ज्वाइंट बैंक अकाउंट। जब पुस्तकों, जो पासबुक होती है, ठीक है, कि एक ही सेट में बैंक खाता रखा जाता है तो यह कहलाता है ज्वाइंट बैंक अकाउंट। क्या कहलाएगा? Joint bank account. किसी ठहराव के अभाव में साझेदार लाभ हानि किस प्रकार बांटेंगे? तो किसी ठहराव के अभाव में साझेदार लाभ और हानि किस प्रकार बांटेंगे? इन इक्वल प्रोपोर्शन, ठीक है, समान अनुपात में। तो समान अनुपात में जो है लाभ हानि को वो बांटते हैं। नेक्स्ट, किसके द्वारा मानव संसाधन विकास कार्यक्रम बनाए जाते हैं? तो मानव संसाधन विकास कार्यक्रम या ये कहा जाए ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट प्रोग्राम, ठीक, तो क्या है? ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट प्रोग्राम कार्यक्रम जो है संगठन के द्वारा बनाए जाते हैं। किसके द्वारा? ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो मानव संसाधन विकास कार्यक्रम ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा बनाए जाते हैं। प्रशिक्षण क्यों महत्वपूर्ण है? प्रशिक्षण मतलब ट्रेनिंग। ट्रेनिंग की इंपॉर्टेंस क्यों है? क्यों? क्योंकि संगठन के विकास के लिए, for the development of the organisation it required प्रशिक्षण मतलब ट्रेनिंग। ट्रेनिंग क्यों महत्वपूर्ण है? संगठन के विकास के लिए, for the development of the organisation. बाजार का अवलोकन करना किसका कार्य है? ये है it is the part of marketing. किसका? मार्केटिंग का पार्ट है। तो बाजार का अवलोकन करना विपणन का कार्य। नेक्स्ट, कच्चे माल की खरीद के लिए भुगतान, ठीक है, पेमेंट करना, ठीक है, कच्चे माल मतलब रॉ मटेरियल, तो रॉ मटेरियल की खरीद के लिए भुगतान और बिक्री से नकदी की वसूली के बीच के समय अंतराल को किस नाम से जाना जाता है? ध्यान से देखिए, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। कच्चे माल की खरीद के लिए पेमेंट और बिक्री से नकदी की वसूली के बीच का जो टाइम गैप होता है, समय अंतराल होता है, उसको जानते हैं नगद चक्रण या कैश साइकिल। तो कैश साइकिल क्या है? कच्चे माल की खरीद के लिए भुगतान और बिक्री से नकदी की वसूली के बीच के समय अंतराल को हम नगद कैश साइकिल के नाम से जानते हैं। एक नेता द्वारा हर परिस्थिति से ऊपर उठकर भविष्य के लिए कल्पना करने की क्षमता उसका कौन सा गुण दर्शाती है? ठीक है, तो किसी भी नेता के द्वारा उसकी किसी भी परिस्थिति से ऊपर उठकर, जो सिचुएशन कैसी भी हो, ठीक है, परिस्थिति उसकी कैसी भी हो, भविष्य के लिए सोचना या भविष्य की कल्पना करना, यह उसकी दूरदर्शिता को शो करता है। फोरसाइट, ठीक है, दूर की सोच रखने वाला व्यक्ति क्या कहलाएगा? दूरदर्शिता, जो भविष्य को देखता हो, ठीक। भारतीय साझेदारी अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? आपको बताना है कि इंडियन पार्टनरशिप एक्ट किस वर्ष पारित हुआ, ठीक है। तो ये है 1932 का। तो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट जो है वो 1932 का है। तो भारतीय साझेदारी अधिनियम कब का है? 1932। आवधिक कर्ज किस प्रकार की देनदारी है? तो आवधिक कर्ज जो होता है वो लॉन्ग टर्म लायबिलिटी है। कैसा? लॉन्ग टर्म लायबिलिटी, या ये कहें दीर्घकालीन देनदारी। तो आवधिक कर्ज जो देनदारी है वो दीर्घकालीन देनदारी है या देनदारी है या लॉन्ग टर्म लायबिलिटी है। ओके, सामूहिक प्रयास किसकी मुख्य विशेषता है? आपको बताना है कि कलेक्टिव एफर्ट किसका जो है वो स्पेशल कैरेक्टर है। तो ये है संगठन की, ऑर्गेनाइजेशन की। तो सामूहिक प्रयास जो है वो मुख्य विशेषता है संगठन की, ऑर्गेनाइजेशन की। तो ये कुछ आपके सामने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे। ये फैक्ट्स आपको कैसे लगे, जैसे भी लगे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। जो भी त्रुटि हो उसको भी कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद। हमारे सामने जो ये अगला फैक्ट है, अगला फैक्ट ये है कि भविष्य में क्या करना है इसका पूर्व निर्धारण क्या कहलाता है। आपको बताना है कि भविष्य की जो आ, हमें क्या करना है, कैसे करना है, इसको हम स्टडी करते हैं प्लानिंग में। क्या कहलाएगा? नियोजन कहलाएगा। तो भविष्य में क्या करना है इसका पूर्व निर्धारण करना क्या कहलाएगा? नियोजन कहलाएगा।
नियोजन का उद्देश्य, ध्यान दीजिए, नियोजन मतलब प्लानिंग का उद्देश्य निश्चित है या अनिश्चित? तो ये निश्चित है। प्लानिंग क्या होती है? वो निश्चित होती है, तो उद्देश्य तो निश्चित होता है, ठीक, भले प्लान फेल हो जाए और सक्सेस हो जाए वो अलग बात है, लेकिन उद्देश्य तो निश्चित है। तो नियोजन का उद्देश्य क्या है? निश्चित है। ESOP, आपको बताना है कि ESOP का संबंध किससे है? तो ESOP का संबंध है मानव संसाधन, क्या? मानव संसाधन प्रबंधन से, तो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। अब यहाँ पे ESOP का फुल फॉर्म जान लीजिए। तो ESOP का फुल फॉर्म होता है employee stock ownership plan, employee stock ownership programme. तो इसका संबंध है मानव संसाधन प्रबंधन से। संगठन को सत्ता का औपचारिक ढांचा किसने कहा है? तो संगठन को सत्ता का औपचारिक ढांचा लूथर गुलिक ने कहा है। वस्तु या सेवा के उपभोग में इकाई वृद्धि करने पर प्राप्त होने वाले लाभ को क्या कहा जाता है? वस्तु या सेवा की सीमांत उपयोगिता। नेक्स्ट, प्रबंधकों द्वारा सर्वोत्तम विकल्प का चुनाव करना क्या कहलाता है? जो मैनेज मैनेजर्स होते हैं, ठीक है, उनके द्वारा जो बेस्ट जो ऑप्शंस होता है उसको सेलेक्ट करना कहलाएगा डिसीजन मेकिंग, निर्णयन। क्या कहलाएगा? Decision making. उच्च अधिकारियों जो हायर ऑफिसर होते हैं उनके द्वारा नियोजित व्यवहार क्या कहलाता है? जो प्लान बिहेवियर होता है वो क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा औपचारिक संगठन, फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन। स्टॉक किए गए माल के आकार व प्रतिशत की विशिष्टता को कौन दर्शाता है? यह है इन्वेंटरी। क्या? इन्वेंटरी। विपणन में किसकी प्रतिक्रिया सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती है? तो मार्केटिंग में जो सबसे बड़ा जो रिएक्शन जो इंपॉर्टेंट है वो है ग्राहक की। किसकी? कस्टमर की। नेक्स्ट, संपत्तियों को व्यवसाय में किस उद्देश्य हेतु रखा जाता है? तो ये है आगम उपार्जन हेतु, तो फॉर रेवेन्यू जनरेशन। ठीक है, तो रेवेन्यू जनरेशन के लिए संपत्तियों को व्यवसाय, तो संपत्तियों को व्यवसाय में जिस उद्देश्य के लिए रखा जाता है वह है आगम उपार्जन हेतु। एक निश्चित अवधि में सुनिश्चित एवं सुपरिभाषित सामाजिक आर्थिक सोशियो इकोनॉमिक टारगेट लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए देश में उपलब्ध आर्थिक संसाधन जो इकोनॉमिक रिसोर्स हैं उनका विवेकपूर्ण ढंग से समन्वय मतलब कोऑर्डिनेशन और नियंत्रण कंट्रोल किया जाता है। यह क्या कहलाएगा? ये कहलाता है इकोनॉमिक प्लानिंग या आर्थिक नियोजन। तो आर्थिक नियोजन है क्या? एक निश्चित अवधि में सुनिश्चित सुपरिभाषित सोशियो इकोनॉमिक सामाजिक आर्थिक लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए देश में उपलब्ध आर्थिक संसाधनों का विवेकपूर्ण विवेकपूर्ण ढंग से समन्वय, कोऑर्डिनेशन और कंट्रोल करना कहलाएगा आर्थिक नियोजन। लोक सेवा आयोग किस प्रकार की प्रबंधन का रूप माना जा सकता है? आपसे पूछा जा रहा है कि पब्लिक सर्विस कमीशन किस प्रकार के मैनेजमेंट का रूप माना जा सकता है। तो ये है मानव संसाधन प्रबंधन। क्या है? मानव संसाधन प्रबंधन, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। नेक्स्ट, वित्तीय विवरण किसका भाग है? आपसे पूछा जा रहा है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ठीक है, वित्तीय विवरण किसका भाग है? तो ये है अकाउंटिंग का, लेखांकन का, ठीक है। विपणन का मुख्य बिंदु किसे कहा जाता है? मार्केटिंग का जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो मुख्य बिंदु है, वह है ग्राहक को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? ग्राहक को, ठीक है, कस्टमर को विपणन का, मार्केटिंग का मुख्य बिंदु कहा जाता है। नेक्स्ट, प्रत्येक उच्च अधिकारी अपने अधीनस्थों, जो उनके सबॉर्डिनेट होते हैं, को कुछ शक्तियां और कार्य सौंपता है ताकि अधीनस्थ कर्मचारी प्राप्त सत्ता के आधार पर अपने कर्तव्यों, अपनी ड्यूटी का वो पालन कर सके। यह पद सोपान का कौन सा गुण है? पद सोपान मतलब हायरार्की का या कौन सा कैरेक्टर है? इसको कहते हैं सत्ता का प्रत्यायोजन। क्या? सत्ता का प्रत्यायोजन। मकान मालिक को चुकाया गया किराया कहाँ क्रेडिट किया जाता है? ठीक है, तो ये कहलाएगा रोकड़ खाते में। किसमें? रोकड़ खाते में, कैश बुक में। अभिप्रेरणा व्यक्तियों की दशा का वह समूह है, अभिप्रेरणा, अभिप्रेरणा व्यक्तियों की दशा का वह समूह है जो निश्चित उद्देश्यों की पूर्ति के लिए निश्चित व्यवहार को स्पष्ट करती है। यह कथन है वुडवर्थ का। किसका स्टेटमेंट है ये? वुडवर्थ का। तो वुडवर्थ क्या क्या बोलता है? अभिप्रेरणा व्यक्तियों की दशा का वह समूह है जो निश्चित उद्देश्य की पूर्ति के लिए, ध्यान दीजिए, जो निश्चित उद्देश्य की पूर्ति के लिए निश्चित व्यवहार को स्पष्ट करती है। नेक्स्ट, ब्रूम। ब्रूम ने अभिप्रेरणा का कौन सा सिद्धांत प्रतिपादित किया है? यह है प्रत्याशा सिद्धांत, एक्सपेक्टेंसी थ्योरी। तो ब्रूम ने अभिप्रेरणा मतलब मोटिवेशन, ब्रूम ने मोटिवेशन, मोटिवेशन का कौन सा सिद्धांत या प्रिंसिपल जो है वो दिया? प्रत्याशा सिद्धांत, एक्सपेक्टेंसी थ्योरी। नेक्स्ट, जहां पर प्रबंध का कौशल उच्च स्तर का होता है वहां क्या संभावना बनती है? वहां पे होगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट, वहां पे निरंतर विकास ही आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट आपको देखने को मिलेगा जहां पर प्रबंध का कौशल उच्च स्तर का होता है। ठीक है, जो स्किल होती है वो हाई लेवल की हो, तो वहां पे आपको सतत विकास देखने को मिलेगा। उपभोक्ता संचालित विचारधारा में सर्वोपरि किसे माना जाता है? तो उपभोक्ता संचालित विचारधारा में सर्वोपरि क्या है? कंज्यूमर है, उपभोक्ता।
नौकरशाही सिद्धांत, ठीक है, यहाँ पे ब्यूरोक्रेसी प्रिंसिपल की बात की जा रही है, ब्यूरोक्रेसी थ्योरी की बात की जाती है। तो नौकरशाही सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो यह है मैक्स वेबर ने। तो मैक्स वेबर ने जो है वो प्रोपाउंड किया था किसको? ब्यूरोक्रेसी प्रिंसिपल को। स्टॉक क्या है? चालू संपत्तियों का एक भाग है, it is the part of current assets, ठीक है। उत्तरदायित्व और प्राधिकार में संतुलन क्यों आवश्यक है? ठीक है, तो उत्तरदायित्व और प्राधिकार में संतुलन क्यों आ सकते हैं? क्योंकि संगठन के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए। तो संगठन के उद्देश्य की जो प्राप्ति के लिए क्या जरूरी है? उत्तरदायित्व और प्राधिकार में बैलेंस। नेक्स्ट, प्रबंधन का संबंध किससे? संगठन के विकास के साथ साथ मानवीय व्यवहार से, ठीक है, ह्यूमन बिहेवियर से भी, ठीक है। तो प्रबंधन का संबंध है संगठन के विकास के साथ साथ मानवीय व्यवहार से। ख्याति क्या है? एक स्थायी और अमूर्त संपत्ति, ठीक है, कोई अगर प्रसिद्ध है तो क्या है? तो एक फिक्स्ड एंड इनटेंजिबल एसेट है, ठीक है, जिसको टच नहीं किया जा सकता, ख्याति वो चीज है। खातों का प्रबंधन को क्या कहा जाता है? ये कहलाएगा मैनेजरियल अकाउंटिंग, प्रबंधकीय लेखांकन। तो खातों का प्रबंधन क्या है? प्रबंधकीय लेखांकन। किसी कर्मचारी का वेतन रोकना किस प्रकार की अभिप्रेरणा में आता है? ठीक है, तो क्या होगा? ऋणात्मक अभिप्रेरणा है, ठीक है, कैसा? ऋणात्मक अभिप्रेरणा, इसको बोलेंगे निगेटिव मोटिवेशन। तो ये चीज नहीं है, ठीक है, इसको काट के रखिए। अंश शेयर कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार का अंश, अधि अंश व दो प्रकार का अंश व अधिमान, ठीक है, अंश और अधिमान। तो अंश मतलब शेयर्स और प्रीफरेंस, ठीक है, या प्रीफरेंशियल शेयर। नेक्स्ट, प्रशासन के ढांचे का निर्माण किस प्रकार की प्रणाली द्वारा होता है? पद सोपान प्रणाली, मतलब हायरार्की सिस्टम के द्वारा। उर्विक, ये याद रखिएगा, उर्विक के अनुसार संगठन के कितने थ्योरी हैं या सिद्धांत हैं या प्रिंसिपल हैं? तो वे आठ प्रिंसिपल हैं। उर्विक के अनुसार प्रिंसिपल के संगठन के आठ प्रिंसिपल हैं। लूथर गुली के अनुसार संगठन के कितने सिद्धांत हैं? तो लूथर गुली के अनुसार संगठन के ऑर्गेनाइजेशन के टेन प्रिंसिपल हैं। किसी लक्ष्य अथवा लक्ष्यों के समूह की ओर निर्देशित क्रियाओं में बैलेंस बनाए रखना क्या कहलाता है? ये कहलाता है नियंत्रण, कंट्रोल। तो कंट्रोल क्या है? किसी लक्ष्य अथवा लक्ष्य के समूह की ओर निर्देशित क्रियाओं में संतुलन बनाए रखना नियंत्रण कहलाता है। सामाजिक मनोवैज्ञानिक संगठन, ठीक है, सोशियो साइको साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन किस प्रकार के संगठन है? ये है अनौपचारिक। तो सामाजिक मनोवैज्ञानिक संगठन, सोशियो साइकोलॉजिकल जो संगठन है वो अनौपचारिक है, ठीक, इनफॉर्मल।
ध्यान से एक बार इसको और देखिए, सोशियो साइकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की किस प्रकार का संगठन? अनौपचारिक। नेक्स्ट, रचनात्मक कार्यात्मक संगठन किस प्रकार के संगठन के भाग हैं? तो ये हैं औपचारिक संगठन के, ठीक है, फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन के। संगठन का अर्थ है कर्मचारियों की व्यवस्था करना ताकि कार्य और उत्तरदायित्व के उचित विभाजन द्वारा निर्धारित उद्देश्यों को सरलतापूर्वक प्राप्त किया जा सके। ये स्टेटमेंट है जॉन एम गॉस का। नकारात्मक अभिक्रिया का उद्देश्य क्या है? भय से अभिप्रेरित करना, मोटिवेट विथ फियर, मतलब डरा के मोटिवेट करना। तो नकारात्मक अभिक्रिया का उद्देश्य है भय से अभिप्रेरित करना। प्रबंधकीय कार्यों की सफलता कुशल संचार पर निर्भर करती है। यह स्टेटमेंट किसका है? यह है थियो हैमेन। तो थियो हैमेन ने क्या बोला है? प्रबंधकीय कार्यों की सफलता का कुशल संचार किस पर निर्भर कर, सॉरी, प्रबंधकीय कार्यों की सफलता कुशल संचार पर निर्भर करता है। यह स्टेटमेंट है थियो हैमेन का। नेक्स्ट, जब व्यवसाय में लेन देन हेतु इलेक्ट्रॉनिक तरीका प्रयोग किया जाता है, यह कहलाता है ई कॉमर्स। विपणन प्रबंधन की विचारधारा का जन्म किस देश में हुआ? तो यह है अमेरिका। ठीक, तो मार्केटिंग मैनेजमेंट की जो विचारधारा है, जो आइडियोलॉजी है, यह अमेरिका में उत्पन्न हुआ। प्रबंधक का कौन सा कौशल कर्मचारियों को प्रेरित करता है? तो यह है इंटरपर्सनल स्किल, अंतर्वैयक्तिक, अंतर्वैयक्तिक। मानव संसाधन प्रबंधन किस रूप में कार्य करता है? तो मानव संसाधन ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट शीर्ष प्रबंधन और कर्मचारियों के समन्वय कोऑर्डिनेशन के रूप में कार्य करता है। किसी वस्तु के मूल्य निर्धारण को मुख्य रूप से कौन सा तत्व प्रभावित करता है? तो वो प्रभावित करता है डिमांड, मांग। ठीक है, नेक्स्ट, अचानक से किया गया परीक्षण किसका एक रूप है? तो ये है नियंत्रण का, कंट्रोल का। तो अचानक से किया गया जो टेस्ट होता है वो है, ये जो रूप है वो है नियंत्रण का। विज्ञापन भर्ती का कौन सा स्रोत है? विज्ञापन भर्ती का कौन सा स्रोत है? तो ये है एक्सटर्नल सोर्स, बाह्य स्रोत। सर्वप्रथम प्रशासन और प्रबंधन में किसने अंतर स्पष्ट किया था? तो ये थे ओलिवर सेल्डन। तो ओलिवर सेल्डन ने सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेशन एंड एडमिनिस्ट्रेशन और मैनेजमेंट में डिफरेंस स्पष्ट किया था, ओलिवर सेल्डन। व्यवसाय की सफलता या असफलता, ध्यान दीजिए, कोई भी बिजनेस है उसकी सफलता, सक्सेस और फेल्योर, असफलता के लिए कौन उत्तरदायी रहता है? प्रबंधक, मैनेजर रिस्पॉन्सिबल होता है।
प्रबंध की संपूर्ण ढांचे की नींव क्या है? ठीक, तो मैनेजमेंट का जो बेस है, ठीक, मैनेजमेंट की संपूर्ण ढांचे की नींव क्या है? वो है संगठन, उसका ऑर्गेनाइजेशन कैसा है, ठीक है, तब पता चलेगा कि वहां पे प्रबंध कैसा है, मैनेजमेंट कैसा है। तो प्रबंध की संपूर्ण ढांचे की नींव क्या है? संगठन, ऑर्गेनाइजेशन, राइट। तो ये क्वेश्चन थे, ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे, जैसे भी लगे हो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। जो इसमें सुधार करना हो हम इसमें सुधार करेंगे। आगे इस तरीके से वन लाइनर सामान्य प्रबंधन से संबंधित जो तथ्य हैं और भी वीडियो आने वाले हैं। तो ये बस एक शुरुआत है, या ये कहेंगे पहला वीडियो थे। तो हमारे साथ आप बने रहिए, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।